हाँ बच्चों नमस्कार, बहुत बढ़िया, सब लोग अच्छे दिख रहे हैं भाई। अच्छा चलो आज ना हम कुछ बात करते हैं। देखो तो मैं आपको क्या दिखा रही हूँ, क्या दिख रहा है आप लोगों को स्क्रीन में? हाँ बोलो। केला, बहुत सुंदर। मालूम है केले के पौधे भी हैं। देखिए पहला जो चित्र दिख रहा है ना बड़ा वाला, उसमें छोटे छोटे पौधे दिखाई पड़ रहे हैं। फिर पौधे के बाद में आप बड़ा सा देख रहे हैं केले के, उसको झाड़ को कुल मिला करके, अब झाड़ ही कह सकते हैं, क्या कहेंगे, पौधा तो है नहीं, वो बड़ा हो चुका है इसलिए। फिर आप देख रहे हैं केले का एक तना ऐसा लंबा सा लटका हुआ है, ठीक है। फिर आप देख रहे हैं दूसरे नंबर के चित्र में जो ऊपर दिख रहा है उसमें केला जो है कुछ पीले कलर का हो गया है, ठीक है। तो वो पीला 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 हो गया है। जब ये सब पीला हो जाता है यानी केला जब पक जाता है तब फिर उसे काट लेते हैं और काट करके फिर उसे बाजार में लेकर के जाते हैं और फिर वो ठेले में यहाँ वहाँ वहाँ जो है वो बिकता रहता है, ठीक है। तो ये जो केला है बच्चों क्या है, एक तरह से फल है और फलों में केला जो है वो बहुत महत्वपूर्ण होता है। इसलिए जैसे सेब है तो धोना पड़ता है आपको, लेकिन केला है ना उसे धोने की ज़रूरत नहीं है। आप छिलका निकालिए और खाइए। और केला सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है। लोग कहते हैं दूध के साथ केला खाओ तो सेहत बनती है, तो कैसे भी खाइएगा, केला जो है बहुत महत्वपूर्ण फल के रूप में माना जाता है। तो आप लोग भी केला खाइएगा। लेकिन अभी मैं आपके केले खाने की बात नहीं कर रही हूँ, मैं बात करूँगी चचा छक्कन के, जिन्होंने केला खरीदा था, ठीक है। तो आज हम आपकी कक्षा यानी कक्षा छठवीं में से विषय हिंदी के अंतर्गत पाठ सोलह देखेंगे, जिसका नाम है चचा छक्कन ने केले खरीदे, ठीक है। तो बच्चे शुरू करें पाठ को, ठीक, सभी तैयार? ओके, केले में ध्यान तो नहीं जा रहा है? नहीं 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 ना, चलिए ठीक है, फिर कभी खिला भी देंगे आपको केला, ठीक है। बच्चों, मनुष्य अपनी भावनाओं, लालसाओं और इच्छाओं को छिपाने का हर संभव प्रयास करता है, परंतु मौका आते ही उसका लालच किसी न किसी रूप में बाहर आ जाता है। प्रस्तुत हास्य कहानी में इम्तियाज़ अली ने चचा छक्कन के माध्यम से मनुष्य के इसी स्वभाव को चित्रित किया है। चचा छक्कन के केले खाने की लालच ने उन्हें तरह-तरह से बहाने बनाने पे मजबूर कर दिया और उन्होंने पूरे परिवार के हिस्सों के केले खा लिए। क्या कहना चाह रहे हैं यहाँ पर लेखक दल आपको बता रहा है और इम्तियाज़ अली ने क्या बताया है कि जो चचा छक्कन थे उनकी भावनाओं को बता रहे हैं कि मनुष्य जो है यानी कोई भी व्यक्ति होगा, मनुष्य ने व्यक्ति मानव, अपनी भावनाओं, भावना मतलब अंदर जो विचार होती हैं, भावनाएं होती हैं वो, और लालसा, लालसा मतलब इच्छा, ठीक है, लालसा और इच्छाओं, तो लालसा मतलब कामना किसी चीज़ को पाने के लिए और इच्छा मतलब इच्छा। तो मनुष्य अपनी भावना कि मैं ये कर लूँ, मैं खा लूँ, ये मैं पी लूँ, तो मनुष्य अपनी भावनाओं को, लालसाओं को और इच्छाओं को छिपा नहीं पाता है।
पूरी कोशिश करता है कि मेरी इच्छाओं को या मेरे अंदर की जो भावना चल रही है उसको कोई जानने ना पाए, लेकिन ऐसा होता नहीं है। इंसान जो है अपनी आदत के बदौलत उसे क्या कर लेता है, वो बाहर आ जाता है, प्रवृत्ति के आधार पे वो बाहर किसी न किसी कीमत में आ जाएगा और हम उसे समझ लेते हैं। तो इस पूरे पाठ में चाचा छक्कन ने केले खरीदे में केवल यही बताया गया है कि इंसान की फितरत यानी स्थिति या हालात किस तरह से होती हैं। ठीक है बच्चों, होता क्या है कि जैसे मैंने भी कहा कि मनुष्य की इच्छाएँ उसके कर्तव्य रूप में आ जाती हैं, वो क्या कर रहा है वो दिखने लगता है। और ठीक ऐसे ही इस कहानी में हुआ कि चचा छक्कन ने घर परिवार के लिए केले खरीदे, लेकिन हुआ ऐसा कि वो अकेले बैठे-बैठे एक-एक करके सारे केले जो है वो खा गए। लिए थे किसके लिए? सभी के लिए, पूरे परिवार के लिए। लेकिन उन्होंने क्या किया, केले को पूरी तरह से अकेले खा लिया। तो अकेले खा लिया, क्यों खा लिया होगा? तो क्या चाचा छक्कन जो है वो ऐसे अकेले बैठ के खाने वाले थे? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। चाचा छक्कन जो है हमेशा घर के अंदर जब प्रवेश करते थे, यानी कहीं भी बाहर जाते थे और जब आते थे, ठीक है, तो आते समय वो कुछ न कुछ मिठाइयाँ, नमकीन, चिलगोजे, इस प्रकार की बहुत सारी चीज़ें जो हैं, आप पाठ को पूरा पढ़िएगा, मैं बहुत महत्वपूर्ण हिस्से को आपके सामने मैं रख रही हूँ। तो चचा छक्कन जो है बहुत सारी सामग्रियों को लेकर के अपने घर के अंदर आते थे और पूरे परिवार को बांट देते थे, यानी बांट कर खाते थे। यानी उस परिवार में क्या नियम था कि कोई भी सामग्री यदि आती है तो उसे सारे परिवार के लोग एक साथ बैठ करके मिल करके खाएंगे। ठीक, तो क्या स्वभाव है चचा छक्कन जी का कि मिलजुल कर बांट करके खाना, ये उनके स्वभाव में था। लेकिन पता नहीं ऐसा क्या हुआ उस दिन, जिस दिन चचा छक्कन ने केले खरीदे, कि वो उन्होंने केले तो खरीदे लेकिन उस केले को वो अकेले बैठ करके खा गए। तो उन केलों को अकेले बैठ करके खाने का क्या, यानी खाने की वजह क्या होगी, इस पाठ के माध्यम से हम देखते हैं। होता यह है कि चचा छक्कन जी के परिवार में छह सदस्य हैं कुल मिलाकर के, चचा छक्कन जी को मिलाकर, ठीक है। कौन कौन से हैं? एक तो चचा हैं छक्कन जी, तो चची भी होंगी, ठीक है, तो चाचा हैं तो चची हैं। फिर एक है लल्लू, ठीक है, एक है छुट्टन, एक है दद्दू, ठीक है। इस तरह से पांच छह पात्र इसमें हैं। तो होता यह है कि कुछ काम धाम घर में हो जाने के बाद चची ने कहा कि मीर मुंशी चंद की पत्नी की तबीयत खराब है तो मैं उनसे मिल करके आ जाती हूँ, ठीक है। चचा ने कहा ठीक है चली जाओ। तो जो बच्ची है घर में, उस बच्ची को भी अपने साथ लेते हुए जाओ, ये उन्होंने कहा था, ठीक है। तो मीर मुंशी के यहाँ जाते समय उनकी पत्नी जो है बच्ची को लेकर के अपने साथ उनके घर चली जाती है, तो दो सदस्य कम हो गए।
तो दद्दू भी चला गया, ठीक है, छुट्टन को लेकर के। लल्लू जो है वो जाएगा अब कहाँ पर? क्रिकेट खेलने। तो कौन कौन कैसे कैसे कहाँ गए वो यहाँ पर बात आती है कि चची चली गई बच्ची को लेकर के कहाँ? मीर मुंशी के घर में। और लल्लू के मदरसे का डीएवी स्कूल में एक क्रिकेट का मैच था। वह सुबह से उधर गया हुआ था। मोदे की राय में लल्लू अपनी टीम का सबसे अच्छा खिलाड़ी है। अपनी इस राय की बदौलत उसे अक्सर क्रिकेट मैचों का दर्शक बनने का मौका मिल जाता है। इसलिए साधारण नियमानुसार आज भी वह लल्लू की अर्दली में था। यहाँ क्या कह रहे हैं कि जो घर का एक सदस्य है लल्लू, उसके मदरसे, मदरसा मतलब क्या है? विद्यालय, ठीक है। जैसे एक आम बच्चा अपने शाला जाता है, विद्यालय जाता है ना, वैसी मदरसा है। मदरसा में जहाँ पर उर्दू की पाठ पढ़ाए जाते हैं, क्लासेस होती है, यानी उर्दू भाषा में जहाँ पर अध्ययन अध्यापन होता है वो कहलाता है मदरसा, ठीक है। नाम अलग है, बाकी जगह वही है। तो उनके मदरसे में डीएवी स्कूल में क्रिकेट का मैच था और लल्लू को बहुत पसंद था, लल्लू खेलता भी था। तो लल्लू जो है वो चला गया, वो अपने टीम का बड़ा अच्छा खिलाड़ी माना जाता था। उनके कोई मोदे जी हैं वो भी उनके साथ वो चले जाते हैं अर्दली, अर्दली बनकर मतलब नौकर बन करके। तो एक सदस्य फिर चला गया। मैंने पहले बताया था कि कौन, चाची चली गई थी बच्ची को लेकर के मुंशी जी के यहाँ, मीर मुंशी के यहाँ। लल्लू चला गया क्रिकेट मैच खेलने के लिए अपने मदरसे की तरफ से डीएवी में, ठीक है। अब आगे हम देखते हैं अब कौन कहाँ जा रहा है। दो बजे के सिनेमा का मैटनी शो था। दद्दू चचा से इजाज़त लेकर तमाशा देखने जा रहा था। छुट्टन को पता लगा कि दद्दू तमाशे में जा रहा है तो ऐन वक्त पर वह मचल गया और साथ जाने की जिद करने लगा। चचा ने उसकी पढ़ाई लिखाई के विषय में चची का हवाला दे देकर एक छोटा किंतु विचारपूर्ण भाषण देते हुए उसे भी अनुमति दे दी। क्या कहना चाह रहे हैं कि आज जो है दद्दू चचा से परमिशन लेकर के पिक्चर देखने जा रहा है, मैटनी शो। मैटनी शो पता है किसको बोलते हैं? पिक्चर हॉल देखा है? ये देखिए हम दिखा रहे हैं आपको पिक्चर हॉल बाहर की, ठीक है। फिर अंदर जाते हैं लोग टिकट लेकर के, फिर अंदर बैठ करके पर्दे में बड़ा सा होता है जिसमें पिक्चर देखते हैं। तो मैटनी शो जो दिन के समय की जो फिल्में होती दिखाई जाती है ना, वो मैटनी शो कहलाती हैं, ठीक है। तो उसमें वो गया और उनके साथ साथ कौन चला गया है? छुट्टन भी गया हुआ है, ठीक है। और मैंने जब जाने लगा था तो छुट्टन भी मचल गया। फिर चचा ने कहा कि ठीक है, और काफ़ी एक लंबा चौड़ा एक भाषण भी दे दिया कि तुम्हारी पढ़ाई लिखाई नहीं हो रही है, तुम आ करके पढ़ना या जाने के पहले तुमको पढ़ना था वगैरह वगैरह। जैसे एक पिता होते हैं तो पिता को बच्चों को जिस तरह से ख्याल करना रखता है, ठीक वैसे ही चचा ने भी उसको भाषण वगैरह देने के बाद उसे भी पिक्चर देखने जाने की अनुमति दे दी।
बात असल यह है कि चची कहीं मिलने गई हों तो बाकी लोगों को बाहर जाने के लिए इजाज़त लेना कठिन नहीं होता। ऐसे स्वर्ण अवसरों पर चचा पूर्ण एकांत पसंद करते हैं। जिन कार्यों की ओर बहुत समय से ध्यान देने का अवसर नहीं मिला होता, ऐसे समय चचा ढूंढ ढूंढ कर उनकी ओर ध्यान देते हैं। एक विशेषता बता रहे हैं बच्चों घर में कि जिस दिन कभी ऐसा होता है कि चची जी घर में नहीं हैं, ये घर की महिलाओं के लिए लगभग होता है, आपको बता दूं मैं, तो चची जिस दिन नहीं होती है, किसी को भी घर के लोगों को बाहर जाना होता है तो बहुत दिक्कत नहीं होती, क्योंकि चचा जो है सबको आसानी से सहमति दे देते हैं। क्यों दे देते हैं? कि कोई चचा को एकांत पसंद है, मतलब घर में वो अकेले बैठना बहुत पसंद करते हैं। तो दो तो जा चुके थे, ठीक है ना, चाची जा चुकी थी, फिर वो लड़की जा चुकी थी, फिर उसके बाद फिर अब ये लल्लू भी चला गया था, फिर अब ये दो लोग भी जा रहे हैं, तो इस तरह घर क्या हो जाएगा, खाली हो जाएगा। और बचेंगे कौन कौन, एक नौकर है बिंदो नाम का और एक चचा, ये दो लोग ही उस घर में बच रहे हैं। तो ऐसे समय में चचा क्या करते हैं, अकेले बैठ करके घर में जो बहुत महत्वपूर्ण काम होते हैं, जो कई महीनों से पड़े रहते हैं, सप्ताह से पड़े रहते हैं, उनको ढूंढ ढूंढ कर वो काम करते हैं, नौकर से वो करवाते हैं। क्या होता है, क्योंकि घर में लोग नहीं हैं, इधर उधर उधर होते रहते हैं ना, तो काम तरीके से नहीं होता है, ठीक है। लेकिन घर खाली है तो जैसा चाहे वो काम वो करवा लेते हैं चचा, इसलिए उनको आज एक अवसर मिल गया। आज उनकी क्रियाशील बुद्धि ने चची की अनुपस्थिति में घर के तमाम पीतल के बर्तन आंगन में जमा कर लिए। बिंदु को बाजार भेजकर दो पैसे की इमली मंगाई, आंगन में मोड़ा डालकर बैठ गए। पांव मोड़े के ऊपर रखे हुए थे, हुक्के का नैचा मुंह में लगा हुआ था। व्यक्तिगत निगरानी में पीतल के बर्तनों की सफाई की व्यवस्था हो रही थी। अब ये क्या कह रहे हैं कि चचा जो है आज सारे पीतल के बर्तन, आप देख रहे हैं पीतल के बर्तन, तो पीतल के बर्तनों को, घर में जितने भी पीतल के बर्तन थे उसको सारे को एक जगह निकलवा करके उन्होंने इकट्ठा करवा दिया आंगन में। और क्या किया, बिंदु को तुरंत बाजार भेजा और बाजार भेज करके उन्होंने क्या किया, दो पैसे की इमली मंगवा ली। अब दो पैसे देखिए आज के ज़माने के हिसाब से आप तुलना मत करना, आज दो पैसे तीन पैसे नहीं चलते हैं ना, लेकिन जिस ज़माने में कहानी लिखी गई थी उस ज़माने में पैसे की बात चलती थी, ठीक है। तो उन्होंने दो पैसे की इमली मंगाई और मंगा करके रख लिया और आंगन में मोड़ा डालकर, मोड़ा मतलब होता है पीढ़ा, पीढ़ा डालकर चचा जो है वो बैठ गए, ठीक है। और क्या किया, हुक्का जो पीने की होती है ना, वो हम दिखाएंगे भी आपको, आपकी पुस्तक में भी दिया हुआ है, उस हुक्के को मुंह में लगा करके अपनी निगरानी में, यानी हुक्का पीते हुए अपनी निगरानी यानी देख रेख में बर्तन की सफाई की व्यवस्था उन्होंने अपने लिए कर रखी थी, ठीक है। बिंदु ने कुछ कहे बिना इमली लोटे में भिगो दी, ठीक। चूँकि इमली लाए हैं, पीतल के बर्तन साफ करना है, तो क्या किया उसने, एक लोटे में उन्होंने इमली भिगो दी, ठीक है। चचा ने अभिमान से संतोष का प्रदर्शन किया, कैसी बताई तरकीब है ना, ले अब बावर्ची खाने में जाकर बर्तन मांजने की थोड़ी सी राख ले आ।
ठीक है, किस बर्तन में लाएगा भला, चाचा पूछते हैं। ने चाचा ने बिंदु से कहा कि तुमने इमली तो भिगा दी, अभिमान से संतोष का प्रदर्शन किया। मतलब बिंदु ने बिना कहे इमली को भिगो दिया, क्योंकि उसे पता था कि मुझे इमली को भिगो करके इन पीतल के बर्तनों को मांजना है। ठीक है, तो बिना बोले उनके भिगो देने से चचा को बड़ा गर्व होता है कि मेरा जो अर्दली, मेरा जो नौकर है, वो भी मेरे साथ साथ बड़ा समझदार हो गया है। इसलिए उसने अभिमान और फिर साथ साथ संतोष, यानी नौकर को बहुत कुछ आता है, इस तरह उन्होंने संतोष का प्रदर्शन किया, ने दिखावा किया। और फिर कहते हैं कैसी बताई तरकीब, है ना, वो कहते हैं देखो मैंने कितनी अच्छी आपको तरकीब बता दी। फिर धीरे से कहते हैं बावर्ची खाना में जा। बावर्ची खाना मतलब रसोई घर, ठीक है, उर्दू में कहेंगे बावर्ची खाना, हिंदी में हम कहते हैं रसोई घर, के अंग्रेजी में कहते हैं किचन। ठीक है, तो बावर्ची खाने में जाओ और जाकर कहते हैं बर्तन मांजने के लिए थोड़ी सी राख ले आ। ठीक है, राख किससे बनता है आपको पता है? नहीं मालूम? अच्छा, ग्रामीण बच्चों को तो सबको पता होगा, शहरी को नहीं पता है और राख कैसा होता है, है ना। देखिए सबसे पहले क्या होता है, गोबर इकट्ठा करते हैं जो गाय बैल के माध्यम से मिलता है। अभी तो नरवा गरवा घुरवा ये सब चल रहा है ना हमारे यहाँ प्रोजेक्ट जो है वो, कि गोबर इकट्ठे किए जाते हैं, गोबर बेचे जा रहे हैं, ऐसा है। तो ये जो गोबर होता है उस गोबर को इकट्ठा करते हैं और इकट्ठा करके उसके उपले बनाते हैं। उपले, वो देखो एक लेडी जो है बैठ करके बना रही, उपले मतलब एक तरह से क्या, इसको कंडा भी कहते हैं, छेना भी कहते हैं आप छत्तीसगढ़ी में। तो वो बनाते हैं, बना करके उसको सुखाते हैं। सुखाने के बाद उसी कंडे से उपयोग करते हैं। कैसा, जैसे आप देख रहे हैं वो मटकी उस पर चढ़ा हुआ है और कंडे चारों तरफ लगे हुए हैं। तो उस आग में बर्तन से सामग्री जो है पकती है, जैसे दूध पर है या चूल्हा में डालेंगे तो उसमें खाना बनता है पूरा, ठीक है। तो जो राख बन जाता है, छेना जो है धीरे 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 राख हो जाता है। राख के रूप में हमने एक, एक चित्र फिर से आपको दिखाया है, वो है राख। और ये राख आपको बता दो बच्चों, पुराने ज़माने में बर्तन मांजने के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण था। आज की जो निरमा और दुनिया भर की जो चीज़ें आ रही हैं ना, वो सॉप वगैरह आता है, वो सबसे कोई उतना अच्छा नहीं होता जितना कि राख से होता है। ग्रामीण तबके में आज भी बर्तन जो है राख से ही मांजे जाते हैं। और राख के और भी उपयोग वगैरह है, दवाई वगैरह के भी काम आते हैं। मैं बता दूं, लोग खाते भी हैं इसको, बड़ी अच्छी खुशबू निकलती है। लेकिन कहाँ के, गाँव के राख को, जो घर के बैल गाय होते हैं ना उनकी ना, शहर वाले को नहीं, क्योंकि शहर की गाय तो वो चिंदी और झिल्ली और दुनिया भर की चीज़ें खाती है, तो गोबर उस तरह से निकलता है, ठीक है। तो मैंने आपको ये चीज़ें दिखा दी कि राख कैसा होता है। हमारे बच्चे जो हैं शहर के तबके में रहने वाले लोगों को नहीं पता कि राख क्या चीज़ है, तो राख भी मैंने आपके सामने प्रस्तुत किया हुआ है। तो राख ले आते हैं बिंदु वहाँ किचन में जाके, कहता है किससे लेके आओगे। बिंदु अभी बावर्ची खाने से राख ला भी ना पाया था कि दरवाजे पर फल वाले ने आवाज़ लगाई, कलकतिया केले बेचने वाला आया। मतलब वो कह रहा है कलकतिया से केले बेचने वाला आया हूँ। उसकी आवाज़ सुनकर कुछ देर तो चचा खामोश बैठे हुक्का पीते रहे।
कश अलबत्ता जल्दी जल्दी लगा रहे थे, मालूम होता था दिमाग में किसी किस्म की कश्मकश जारी है। जब आवाज़ से मालूम हुआ कि फल वाला वापस जा रहा है तो जैसे बेबस हो गए। बिंदु को आवाज़ दी, जरा जाकर देखियो तो केले किस हिसाब से देता है। ठीक, यानी बिंदु जैसे ही रसोई घर गया क्या लेने के लिए, हाँ राख, ठीक है, राख लेने गया तो वो बर्तन ढूंढ रहा है कि कौन से बर्तन में वो राख को लेकर के जाए। ठीक है, इसी बीच क्या हुआ, बाहर से किसी फल वाले के यानी केले वाले की आवाज़ आई। वो कह रहा है कि मतलब कलकत्ता से मैं कलकत्तिया केला लेकर के आया हूँ। इस तरह से उसकी आवाज़ को जब उसने सुना तो पहले तो चचा चुपचाप हुक्का पीते रहे, ठीक है, लेकिन हुआ क्या कि बल्कि वो जल्दी जल्दी पी रहे थे, मतलब सांस जल्दी जल्दी छोड़ रहे थे, ले रहे थे। इससे पता चल रहा है कि उसके अंदर कुछ कश्मकश है। कश्मकश मतलब एक तरह से उहापोह, उहापोह मतलब होता है क्या, हाँ ना, कैसे करूँ, क्या करूँ, वो सोच नहीं पा रहे होते हैं, उसको हम कहते हैं कश्मकश, निर्णय न ले पाना। ठीक है, तो जो जल्दी जल्दी पी रहे थे हुक्का, उससे लग रहा था कि चचा कुछ सोच रहे हैं। और इसके में क्या होता है इतने में ही कि आवाज़ से मालूम हुआ कि अब फल वाला जाने लगा है, मतलब कुछ देर तक फल वाला रुका होगा, जैसे गली मोहल्ले में आता है वैसी, और आने के बाद जब कोई गली में नहीं मिला होगा तो अब फल वाला अब जाने लगा। तो जब पलट के गया होगा तो बच्चों जाहिर सी बात है उसकी आवाज़ क्या हो गई होगी, थोड़ी सी धीमी हो गई। ठीक है, तो जैसे ही फल वाले की आवाज़ धीमी हुई कहना चाहिए, तो वो बेबस हो गए। बेबस मतलब लाचार हो गए, यानी क्या करूं ऐसा हो गया। फिर उन्होंने तुरंत बिंदु को आवाज़ लगाई कि जरा जाकर देखिए तो कि केले किस हिसाब से देता है, मतलब कहता है तुम तुरंत बाहर जाओ और जाकर पूछ के आओ कि वो केले कितने में देता है। ठीक बच्चों, हम देखते हैं कि जब वो केला लेने के लिए जाता है, देखिए कहानी के बीच का हिस्सा आपकी पुस्तक में है, आप उसको देखिएगा, मैं महत्वपूर्ण हिस्से आपके सामने रखती हूँ। जब वो चला जाता है केला पूछने के लिए, ठीक है, तो वो बताता है केले वाला कि वो दे रहा है छः आने का दर्जन। ठीक है, जब छः आने दर्जन जब वो बोलता है तो बिंदु आकर के अपने मालिक को यानी चचा को बताता है। चचा बैठे बैठे हिसाब लगा लेते हैं छः आने का दर्जन, यानी कि चौबीस पैसे में बारह, यानी कि दो पैसे का एक। वो हुक्का पीते पीते हिसाब लगा रहे, दो पैसे का एक। चचा तुरंत हिसाब लगा के कहते हैं कि नहीं महंगे हैं, हम्म, महंगा है। कहता है बिंदु को तुम जाओ और कहना उससे कि तीन पैसे के दो केले दे दे। ठीक, अब बिंदु जाता है और केले वाले से कहता है कि आपका केला महंगा है, यदि आप तीन पैसा में दो दो तो हम ले लेंगे।
केला वाला तैयार हो जाता है बच्चों, मज़ेदार बात यह है। जब तैयार हो जाता है तो बिंदु वापस अंदर आता है और आकर के कहता है कि वो तैयार है, ठीक है। जैसे ही चचा को बताते हैं कि केला वाला जो है तीन पैसे में दो देने के लिए तैयार है, तो चचा का माथा ठनकता है। क्यों? उनको लगता है अरे मैंने एक बार बोला और एक ही बार में ये तैयार हो गया, इसका मतलब ये हुआ कि मैं जो है वो कुछ सस्ता ही कर दिया, यानी ये जो बोला उसको मैं सब कुछ बोल गया हूँ, ऐसा लग रहा है, ऐसा हो ही नहीं सकता कि इसको ना पड़े, ये पढ़ रहा है तभी मुझे दे रहा है। तुरंत दिमाग लगाता है, कहता है किससे, बिंदु से, कि नहीं उसको जाके बोल, क्या बोलोगे कि तीन आने के दर्जन देगा वो। बिंदु कहता है नहीं, मैं एक बार भाव कर चुका हूँ, मैं नहीं जाऊँगा। तो चचा आँखों को तरेर करके वो देखते हैं, ठीक है, मतलब गुस्से से वो देखते हैं कि तुम जाते हो कि नहीं। लेकिन बिंदु बार बार मना करता है कि नहीं मैं नहीं जाऊंगा, मतलब मैं ही भाव तय करके आया हूँ और मैं कैसे जा करके बोलूँगा। तो चचा उसको फिर से गुण सिखाते हैं, कहते हैं कि तुम जाओ और जा कर के कहना कि गलती तुम्हारी ही थी, मतलब तुम वहाँ कहोगे गलती मेरी थी कि मालिक जो है उन्होंने पहले ही कहा था कि तीन आने के दर्जन दो करके, और मैं झटके में बोल गया कि तीन पैसे के दो दो, ठीक है, ये मेरी गलती थी। ऐसा जब तुम कहोगे तो केला वाला मान जाएगा। तो बिंदु जो है दिल कड़ा करके जाता है, ठीक, हम फिर देख रहे हैं। तो बिंदु जब जो है दिल कड़ा करके जाता है, चचा जानते थे भाव ठहरा कर मुकर जाने पर केले वाला शोर मचाएगा, बाहर निकलना युक्तिपूर्ण न मालूम होता था। दबे पांव अंदर गए और कमरे की जो खिड़की ड्योढ़ी में खुलती थी उसका पट जरा सा खोलकर बाहर झांकने लगे। देखिए क्या कह रहे हैं अब, बिंदु बाहर गया, चचा को भी मालूम है कि एक बार केले की कीमत ठहराने के बाद दोबारा उससे भाव ठहराने पर केला वाला निश्चित तौर में बड़बड़ाएगा, ठीक है, इसलिए अब चचा बाहर निकल नहीं सकते थे, अपनी इज्जत का सवाल था, ठीक है, इसलिए वो क्या करता है, बाहर निकलना तो ठीक नहीं है सोचता है, और धीरे से आंगन से उठ करके कहाँ जाता है वो, कमरे की खिड़की जो ड्योढ़ी में खुलती है, ड्योढ़ी मतलब दरवाजा, आप देख रहे हैं दरवाजा दिख रहा है और उसके दो पल्ले दिख रहे हैं, ठीक है, थोड़ा सा खोल करके चचा उसको झांकते हैं। दबे पांव अंदर गए और कमरे की ओर जो खिड़की है जो ड्योढ़ी में खुलती है उसका पट, दरवाजा मतलब पूरा दरवाजा हो गया और पट मतलब एक एक पल्ला जो होता है ना वो पट कहलाता है। तो दो पल्ले आपको दिख रहे हैं खुले हुए, ठीक है, उसको थोड़ा सा खोलता है चचा जो है, खोलते हैं और खोल करके बाहर झांकने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो देखेंगे आगे कि वाकई उनको क्या दिखता है। फल वाले ने शिकायत की, सदा लगाते हुए केलों के गुच्छे अंदर भेज दिए। चचा ने केलों को दबा दबा कर देखा, उनकी चित्तियों का अध्ययन किया और दर्जन भर अलग किए। केले वाला बाकी केले लेकर बड़बड़ाता हुआ विदा हो गया। चचा ने बिंदु की ओर रुख किया, ले इन्हें खाने की डलिया में हिफाजत से रख दे, रात के खाने पर लाकर रखना, और जल्दी से आकर बर्तन मांजने के लिए राख ला। बड़ा समय नष्ट हो गया इस सौदे में। अब जब बिंदु ने जाकर कहा कि मुझे तीन आने में पूरा दर्जन चाहिए। तो वो तो पहले चिल्लाया और चिल्लाने के बाद नाराज़ हुआ, चिल्लाने का मतलब, और उसके बाद ले दे करके वो हाँ कह दिया। जैसे ही मतलब पहले तो नहीं बोला, फिर ठेला लेकर के जाने लगा, ठीक है। ठेला वाला वापस पलट चुका है, बिंदो जो है घर के अंदर आने लगते हैं। तो बिंदो जब घर के अंदर आने लगते हैं तो अचानक केला वाला आवाज़ देता है कि कितने दर्जन लोग, यानी कितना चाहिए केला, ठीक है। अब इधर क्या करते हैं, चचा वापस जाके आंगन में चुपचाप बैठ जाते हैं जल्दी से। बिंदु जाके बताता है कि केला वाला तीन आने में भी दर्जन देने को तैयार हैं। चचा बोलते देखा मैंने कहा था ना कि वो मान जाएगा। फिर वो कहता है कि ठीक है जा ले आ, लेकिन उसके पास से ढेर सारे केले लेके आना, मैं जब देखूंगा पसंद करूंगा उसके बाद मैं केला लूंगा। तो ये जो आप तीन चार तरह के जो केले आप देख रहे हैं ना, वो केले वाले ने अंदर भेजे हैं चचा के देखने के लिए। जैसे ही ये केला चचा को देता है बिंदु, तो चचा केले को दबा दबा के देखते हैं, मतलब पक्का है नहीं। केला दबा के हम क्या देते हैं, थोड़ा सा छूते हैं कि ये पक्का है कि नहीं, नहीं पक्का है तो कठोर रहेगा, पक्का है तो अच्छा लगेगा, ठीक है। तो कौन सा अच्छा दिख रहा है, उसकी लंबाई मोटाई सारी चीज़ों को भी लोग देखते हैं। तो दबा दबा कर उन्होंने देखा, उसकी चित्तियों का अध्ययन किया। चित्तियाँ मतलब क्या होती पता है आपको? चितकबरी होते हैं, कलकत्तिया केला जो बारीक उनके वो होते हैं, तो जिसमें चित्तियाँ रहती हैं ना छिलके में, मतलब दाग दाग जैसा दिखता रहता है, वो बहुत मीठा होता है बच्चों दरअसल में, ठीक है। तो वो चित्तियों को देखने लगते हैं और देखने के बाद दर्जन भर उन्होंने अलग कर लिया, मतलब एक दर्जन केला उन्होंने, एक दर्जन में कितने केले मालूम तो है ना, हाँ वेरी गुड, बारह केले होते हैं, ठीक है। और फिर इस तरह से केला वाला भी बाकी केले अपना ले लेता है और लेके बड़बड़ाता हुआ निकल जाता है। चचा भी बिंदों के रुख करते हैं, रुख करते हैं मतलब उनके तरफ होते हैं और पलटते हैं और कहते हैं कि एक काम कर, ये सारा केला उठा के तू किचन में रख दे और उसके बाद जा फटाफट राख को ला और काम में बैठ जा, क्योंकि आज तो पूरा समय केले के चक्कर में नष्ट हो गया, ठीक है। कहानी आगे बढ़ती है बच्चों। अब चचा ने केले तो खरीद लिए, अब हुआ क्या होगा? अब बिंदु बर्तन मांजने बैठ गए तो चचा इमली के बारे में बात करते, देखो मैंने कैसा नुस्खा बताया, देखना भी फटाफट तुम मांजोगे और कैसे पूरे बर्तन मेरे साफ हो जाएंगे, है ना, मेरी अकल को दाद दो। इस तरह वो इमली की और खुद की बड़ाई कर रहे हैं। बड़ाई करते करते चचा जो है कहते हैं कि एक उनके मन में बात आती है कि क्यों ना मैं अपने हिस्से के केला खा दूं। तो कहता है वो कि बिंदु एक काम कर, उठ, इन्हें हिसाब लगा लेता है चचा कि बारह केले मैंने लिए हैं तो मेरे घर में हम लोग छः लोग हैं तो छः लोगों को दो दो केले मिलेंगे, तो दो दो केले में से मैं घर में बैठा हूँ तो मैं काहे के लिए उन लोगों के लिए बैठा रहूँ, मैं अपने हिस्से का केला खाना लूँ। तो बिंदु से कहता है कि बिंदु एक काम करो, उठियो और जाके किचन से मेरे हिस्से के दो केले उठा लिया। अब बिंदो ने दो केले उठा के दे दिए। बिंदो ने उठकर दो केले ला दिए। चचा ने मोड़े पर उन्हें बैठे बैठे पैतरा बदला और केलों को थोड़ा थोड़ा छिलना शुरू किया और मज़े से खाना शुरू किया। अच्छे हैं केले, बस यूं ही जरा जोर से हाथ, हाँ इस तरह।
छुट्टन की अम्मा देखेंगी तो समझेंगी आज ही नए बर्तन खरीद दिए हैं। और वह मैंने कहा कि अब केले बाकी कितने रह गए, यानी देखो केला खा रहे हैं, छिलका निकाल रहे हैं और छिलका निकाल निकाल के बहुत प्यार से खा रहे हैं, केले की बड़ाई कर रहे हैं। और केले की बड़ाई करने के साथ साथ कह रहे हैं कि हाँ हाँ जरा जोर से हाथ चला, मतलब बिंदो को केला नहीं दिए भाई, ये ध्यान रखना। बिंदो से कहते हैं कि तुम जरा फटाफट हाथ को चलाओ और जब तुम मांग धो करके बर्तन को रख दोगे और जब छुट्टन की अम्मा आएंगी और जब ये बर्तन को देखेंगे तो कितनी खुश हो जाएंगी कि मैंने जैसे नए बर्तन उसके लिए खरीद दिए हैं। फिर अचानक कहते हैं कि अच्छा मैंने कहा, यानी मैं कह रहा हूँ बिंदो, अब कै बाकी रह गए केले, मतलब अब कितने केले बाकी रह गए हैं कि दो खा चुके, ठीक। बिंदो को उन्होंने पूछा चचा ने कि कितने केले रह गए, और खुद ही हिसाब लगाते हैं और मन में सोचते हैं कि अब दस रह गए हैं, अब आदमी कितने हैं, छः हैं घर में, ठीक है। चचा हिसाब लगाते हैं कि छः लोग हैं, दो दो केले मैंने लिए थे, मैंने तो अपना खा लिया। अकेले मन ही मन बिंदो के पास में ही बात करते हैं और मन से बात करते हैं, बिंदो से कहते हैं अरे मैंने दो केले तो खा दिए, अब होगा ये कि जब सारे लोग आएंगे तो दो दो केले तो बनेगा नहीं। क्यों नहीं बनेगा? क्योंकि मैंने तो खा लिए हैं। और क्या ऐसा होगा कि मेरे बिना केला खाए लोग खा लें? अपने बच्चों की पत्नी की वो तारीफ़ करते हैं। बच्चों कहते हैं कि मेरी पत्नी में एक खास स्वभाव है, कहना चाहिए कि जब तक मैं नहीं खाऊंगा, यानी आप नहीं खाऊंगा, तब तक मेरी पत्नी नहीं खाएगी, चाहे कुछ भी हो जाए। और मेरे बच्चे बोले इतने अच्छे हैं, बोले चाहे लाख उनमें अवगुण हो बोले, लेकिन ये गुण है कि सबके साथ बैठ करके वो खाते पीते हैं, ठीक है। तो जब तक मैं नहीं खाऊंगा मेरे बच्चे खाएंगे कैसे, तब कैसे होगा, वो किसके हिस्से का केला मुझको देंगे। इसलिए हिसाब लगा के कहते हैं कि बिंदु एक काम कर, तू उठियो और जाके रसोई से चार केला फिर ले आइयो। तो बिंदु जाता है और जा करके चार केला उठा करके ला के चचा को फिर से दे देता है, ठीक। चचा ने इत्मीनान से उन्हें बारी बारी खाना शुरू कर दिया। हाँ तो तू भी कायल हुआ ना इस इमली की करामत का, असंख्य लाभों की चीज़ है, मगर क्या कीजिए, इस ज़माने में देश की चीज़ों की ओर कोई ध्यान ही नहीं देता। यही इमली अगर विलायत के डिब्बों में बंद होकर के आती है, यानी विलायत से डिब्बों में बंद होकर आती है, तो जनाब लोग इस पर टूट पड़ते, हर घर में इसका एक डिब्बा मौजूद रहता। क्या कहना चाह रहा है यहाँ पर? अब देखो चार केले आ गए, अब देख रहे हैं ना, अब ये चारों केले बड़ा सुंदर सा दिख रहा है ना, केला वास्तव में खाने का मन हो रहा होगा। तो इस केले को लेकर के चचा फिर से एक एक का छिलना शुरू करते हैं और खाते हैं, और खाते खाते फिर से इमली की बात करते हैं। क्या कह रहे हैं कि तू भी कायल हुआ, यानी तू भी मान गया कि इमली में वो गुण होते हैं कि बर्तनों को साफ कर देता है, ठीक है। तो इस इमली से असंख्य लाभ हैं, यानी कितने लाभ होंगे, मगर अफसोस करते हुए कहते हैं मगर क्या कीजिए, इस ज़माने में इस देश के लोगों को यहाँ की चीज़ों की कोई कदर नहीं है। और तुलना करते हैं कि यदि यही इमली, जैसे उन्होंने दो पैसे का मंगवाया था इतनी सारी इमली, ठीक है, बोलते हैं अगर यही इमली विदेश में चला जाता और वहाँ से डिब्बे में पैक होकर के आता, इसकी कीमत बढ़ जाती तो लोग इसी डिब्बे पर टूट पड़ते और हर घर में एक डिब्बा इसका मौजूद होता। यहाँ पर इस पैराग्राफ के माध्यम से चचा ये बताना चाह रहे हैं कि देसी माल की कीमत कोई नहीं करता। माल मतलब हाँ वस्तु, ठीक है? तो देसी वस्तुओं की कीमत कोई नहीं करता, लेकिन यही चीज़ जब विदेशी हो जाती हैं तो लोग जो है उसे पसंद ज़्यादा करने लगते हैं। तो यहाँ इस बात को इन्होंने रखी। मगर मैं कहता हूँ केले हमने आज बड़े बेमौके लिए, उस वक्त ख्याल ही नहीं आया कि आज वे सब बड़ी बड़ी नियामतें उठा रहे होंगे। केलों को कौन पूछने लगा, और तूने भी याद नहीं दिला, वरना क्यों लेते, इन बहुत सारे केले को बेकार नष्ट हो जाते, है ना। पर अब जो खरीद लिए किसी न किसी तरह ठिकाने तो लगाने ही पड़ेंगे, फेंके तो नहीं जा सकते, फिर ले आ यही, यानी मजबूरी में ही मैं ख़त्म कर डालूं। अब सोचने लगते हैं, अब छः केले बच गए, ठीक है, छः केले बचने के बाद वो सोचने लगते हैं, यानी छः केले खा लिए, छः बचे हैं, अभी भी उनके दिमाग में कुछ बातें चल रही है। अब वो सोचने लगते हैं कि लल्लू तो गया है कहाँ खेलने के लिए, वो क्रिकेट खेलने जब गया है तो जहाँ वो गया है वहाँ उसको भूखा तो नहीं रखेंगे, और भूखा नहीं रखेंगे तो वो तो शानदार उनकी पार्टियाँ चल रही होंगी और ज़बरदस्त भोजन कर रहे होंगे। देखिए ये हमने दिया भी है आपके सामने की कटोरियों में कितनी कटोरी सब्जी दिख रही है ना, एक दो तीन चार पाँच छः सात, आप गिनती मारो, फुलके भी दिख रहे हैं, चावल भी दिख रहा है, खीर भी दिख रहा है, अचार भी दिख रहे हैं, पापड़ भी दिख रहे हैं, रोटियाँ भी दिख रही हैं, सारी चीज़ें हैं, चटनी भी दिख रही है, है ना। तो चचा मन ही मन सोचने लगते हैं कि लल्लू तो वहाँ जहाँ गया है मैच देखने के लिए, वहाँ तो जी भर के माल उड़ाएगा वो, ठीक है, तो वो तो खा पी के आएगा तो एक केले को क्या खाएगा, मतलब अपने अंदर में वो तर्क दे रहे हैं कि लल्लू आकर के एक केला नहीं खाएगा, ठीक है। फिर सोचते हैं कि जो अब लल्लू तो चलो खा करके आएगा, लेकिन मैटनी शो जाने वाले क्या करेंगे? बोले मैटनी शो में जो लोग गए हुए हैं वो पिक्चर के टिकट के अलावा भी पैसे लेकर के गए हुए हैं, तो वहाँ भी माल मत्ता उड़ाएंगे, मतलब उन लोग भी खाएंगे, बिना खाए नहीं रहने वाले हैं, तो वो खा पी के आएंगे तो क्या एक एक केला खाएंगे? वो भी नहीं खाने वाले हैं। अब तीन लोगों को तो उन्होंने काट दिया। अब वो कहते हैं कि फिर पत्नी के बारे में याद करते हैं कि लड़की को लेकर के, मतलब मिसेस गई हुई है, यानी पत्नी गई हुई है, तो मीर मुंशी जी के यहाँ मिलने के लिए गई है, तो क्या जब वो बैठने गई है दोपहर से कहना चाहिए, तो अभी तक क्या उसको खिलाए नहीं होंगे? बिल्कुल खाए होंगे, तो वो भी खा पी करके आएंगी। तो सब लोग जब खा पी करके आएंगे, सबका पेट भरा रहेगा, तो क्या कोई केले खाएगा? और फिर मेरी पत्नी तो बड़ी कैफियत वाली है, बोले ठीक है, कैफियत वाली है मतलब वो यही कहेंगी कि ये छः केले तुमने रखे हुए हैं, कोई खा नहीं रहा है, ये केला ख़राब हो जाएगा, तुमने बेकार पैसे डाल दिए, इस तरह पत्नी बात करेगी।
दूसरा ये कहेगी कि हम नहीं खाएँगे। मान लीजिए सबके सब बोल देते हैं कि नहीं खाएँगे, तो चचा सोचते हैं कि अगर वो नहीं खाते हैं तो वो भी ठीक है, क्योंकि बिना मन के अगर मैं ज़बरदस्ती करूँगा खा लो करके तो वो खाएँगे, लेकिन ज़बरदस्ती खाने से शरीर में लगता भी नहीं है। ऐसा कहा जाता है बच्चों वास्तव में कि अगर मन नहीं और कोई चीज़ आप खाते हो ना तो वो शरीर को प्रभावित नहीं करता, मतलब फ़र्क नहीं पड़ता, उसका असर नहीं होता है, ये मतलब हुआ। तो बिना मन के खाएंगे तो कोई ये केला जो है असर करेगा ही नहीं, तो क्या मतलब फिर वो कैसे करेंगे? तो ना तो पत्नी खाएगी, ना बच्चे खाएंगे, ना ही कोई खाएंगे। और ठीक भी है, चचा अपने मन को समझाते हैं कि भाई अगर किसी को पसंद नहीं है तो ना खाए, ज़बरदस्ती थोड़ी कर सकते हो, जिसका जब मन करे तब खाए, तो जिसको जब मन करता है तब खाए। लेकिन होगा क्या बोलते, फिर मन में सोचते हैं कि अगर वो वास्तव में सबके सब नहीं खाए तो मेरे छः केले तो पड़े रह जाएंगे, तो इन छः केलों को फिर मैं करूँ तो करूँ क्या? फिर वो कहते हैं बिंदो उठ तू एक केला मेरे और ले आ। अब बिंदो जो है एक केला ला करके फिर दे देता है। बच इन्हें कहता है इन लोग तो आ ही नहीं रहे हैं, तो मैं काहे के लिए मतलब बैठा रहूँ, तू जा मेरा वाला हिस्सा केला लेकर के आ जा, है ना, मैं कब तक इंतज़ार करूँ। बिंदो जो है एक केला फिर ला के दे देता है। अब बचा है पाँच। अब उस पांच केले को चचा देख रहे हैं, बिंदो इधर बर्तन मांज रहा है, मांज मांज के बर्तनों को पलट रहा है, ठीक है, और चचा के दिमाग में सारी बातें चल रही है कि लोग आएंगे तो केला खाएंगे कि नहीं खाएंगे, क्या होगा कैसे होगा। फिर उनका मन नहीं मान रहा है बच्चों, क्योंकि केला उन्हें बेहद पसंद है और अभी तक उन्होंने कितने केले खा दिए हैं, सात केले उन्होंने खा लिए हैं। तो फिर वो कहते हैं कि मैं कहता हूँ केले हमने आज बड़े बेमौके लिए। बिंदो से कहता है कि आज हमने बेमौके यानी बिना मौका के मैंने ये केला खरीद लिया, उस वक्त ख्याल ही नहीं आया कि आज तो वे सब बड़ी बड़ी नियामतें उठा रहे होंगे। नियामतें मतलब जैसे अपन लोग होते हैं ना कि आज डिनर है, लंच है, मतलब आज भोज है, ऐसा कहते हैं ना, वही है, मतलब कार्यक्रम में वो बैठे हुए हैं तो इनको तो बहुत सारी चीज़ें खाने के लिए मिल रही होंगी, तो फिर केलों को कौन पूछता है, ये बचे हुए केले आखिर सड़ जाएंगे, इनको कौन पूछेगा। और तूने भी याद नहीं दिलाया, बिंदो बिंदो से कह रहे हैं कि तुमने याद नहीं दिलाया, वरना क्यों लेते हम इतने बहुत सारे केले, वरना मैं क्यों एक एक दर्जन केला लेता, अपने लिए ले लेता और खा लेता, ये बेकार नष्ट हो जाएंगे। पर अब खरीद जो लिए हैं, यानी खरीद तो लिए हैं, तो क्या करें उसका, किसी न किसी तरह ठिकाने तो लगाने ही पड़ेंगे, यानी जैसा भी हो पत्नी के आने के पहले मुझे ठिकाने लगाना ही है, इसलिए फेंक भी नहीं सकता मैं, फेंके भी नहीं जा सकते, फिर ले आ यहीं, मजबूरी में मैं ही ख़त्म कर डालूँ। और फिर से वो बचे पांच केले मंगवा लेते हैं, अब मंगवा करके पांचों केले खुद ही बैठे बैठे खा लेते हैं। तो बच्चों इस तरह से पूरी कहानी आपकी समाप्त हो जाती है। लेकिन मज़ेदार बात यह है, देखिएगा उनकी आदत को लेकर के, कि पूरे बारह केले खा गए पर उन्होंने बिंदो को एक भी केला नहीं दिया।
तो कुल मिलाकर के कहानी में क्या बात हो गई कि चचा जो है केले खरीदे हैं और पूरे परिवार के लोग बाहर गए हुए हैं, है ना। उन सब के हिस्से का केला चचा जो है एक एक कर करके अपने लिए जवाब देते देते, मतलब तर्क ढूंढते ढूंढते सारे केले खा जाते हैं। तो आपने कहानी अभी सुन ली है, आप पाठ को पढ़ेंगे। पाठ कुछ लंबा सा है, मैंने छोटा करके आपके सामने प्रस्तुत करने का प्रयास किया है बच्चों, तो आप समझ गए होंगे ऐसा मैं मानती हूँ। इस पूरे पुस्तक में चूँकि चचा है, मतलब उर्दू की पाठ ये चल रही है, चाचा छक्कन ने केले खरीदे, पाठ ऐसा है जिसमें उर्दू के शब्दों के का प्रयोग अधिक किया गया है, क्योंकि लोग वैसे है ना, उसमें चची हैं, चचा है, बिंदो है, छुट्टन है, ऐसा। तो जब हिंदी में हम पाठ पढ़ते हैं तो हिंदी के शब्दों का ज़्यादा प्रयोग देते हैं, ठीक है। उर्दू है तो उर्दू शब्द यहाँ पर दिखाई पड़ रहा है, तो ऐसे शब्दों को मैंने निकाल करके उनके अर्थ बता दिए हैं, आपकी पुस्तक में भी है, लेकिन फिर भी मैंने निकाला है। हरगिज़ यानी कदापि, चिलगोजे एक प्रकार के फल जो बादाम जैसा होता है, इत्तफाक यानी संयोग, निवृत्त यानी विरक्त, अर्दली यानी नौकर, मोड़ा मतलब माचा या बेत का बना आसन होता है, बावर्ची खाने मतलब रसोई घर, अलबत्ता मतलब निसंदेह, वाकिफ मतलब जानना, गोया मतलब जैसे या मानो, निहायत मतलब बहुत अधिक, गिरह यानी गांठ, पलीद यानी बिगाड़ना, मुमकिन यानी संभव, ठीक है। और भी हम शब्द देखते हैं, पूरे मैंने एक एक शब्द ले लिए हैं। चलिए और भी हम शब्द देखते हैं। स्वभाव, स्वभाव मतलब क्या होता है? मतलब स्वभाव हिंदी के ही शब्द हैं और आदत मैंने कर दिया है इस तरफ पे, ठीक है। तो आदत है। तमाम यानी सभी, तमाम तरह के बर्तन निकाल दिए या तमाम तरह की बातें ऐसा कहते हैं ना, तो तमाम, या घर के तमाम लोग गए हैं ऐसा बोलते हैं ना, तो तमाम यानी सभी, ठीक है। प्रदर्शन मतलब या तो दिखना या दिखाना या दिखावा। ड्योढ़ी मतलब दरवाज़ा, पट यानी दरवाजे का एक पल्ला मैंने आपको बताया था। तनलीन मतलब किसी चीज़ में डूबा हुआ, ठीक है। वक्त, वक्त का मतलब होता है समय। इजाज़त उर्दू शब्द है, इसका मतलब है अनुमति। हिफाजत उर्दू शब्द है, मतलब किसी चीज़ की रक्षा करना। लाजवाब ऐसा हम कहते हैं ना, माशाअल्लाह लाजवाब है ऐसा कहते हैं, जिसका कोई जवाब नहीं है, इसका मतलब हुआ अनुपम, ठीक है। निहायत मतलब होता है ज़रूरी, मतलब आवश्यक, कुल मिलाकर के दोनों एक जैसा हो गया। एहतियात मतलब होता है सावधानी, इत्मीनान मतलब धैर्य से। और भी शब्द हैं, पूरे पाठ से मैंने निकाले हैं जो आपको समझ में नहीं आता हो, ठीक है। चाहे आप कहाँ ढूंढेंगे, इसलिए मैंने आपके सामने ढूंढ करके दे दिया है, आप निकाल के पढ़िएगा। तकलीफ़ यानी परेशानी, मदरसा यानी पाठशाला मैंने बताया था। जिद, जिद का मतलब होता है हट। शरीक होना, जैसे बोलते हैं ना कि शादी में शरीक होने के लिए गए हैं, मतलब शामिल होना। ऐब, ऐब यानी बुराई। कैफियत मतलब किसी चीज़ का वर्णन करना, ठीक है। मर्तबा, कई मर्तबा ऐसा हुआ ऐसा कहते हैं ना, तो समय। तकल्लुफ़ यानी आप तकल्लुफ़ मत करिए ऐसा कहते हैं ना, तो शिष्टाचार, ठीक है। गरिष्ठ मतलब वह खाद्य पदार्थ जो देर से पचे। बदहजमी यानी मतलब होता है अपचक। तो उर्दू के भी शब्द हैं और हिंदी के भी हैं। मैंने दोनों तरह के शब्दों को आपके सामने रखे और रख करके बताने का प्रयास किया, यानी शब्दार्थों को कि आप पहचान सकें। ठीक है बच्चों, तो इस कहानी में कुछ सामान्य से प्रश्न हैं जिसे हम देख लेते हैं कि इमली का प्रयोग चचा ने किस कार्य के लिए था। पाठ आपने पूरी तरह से सुन ली मेरे से कहानी को, अब आप बता सकते हैं कि किस कार्य के लिए किया था। हाँ, कौन बताएगा? हाँ, कोमल। कोमल हाथ उठा के बताइए। हाँ, बहुत सही, पीतल के बर्तन मांजने के लिए उन्होंने इमली का प्रयोग किया था। ठीक है, फल वाले ने या बेईमानी तेरा ही आसरा क्यों क्यों कहा? यानी जब चचा ने, मैं आपको बता देती हूँ, पाठ में आपका हिस्सा है, ठीक है, वो महत्वपूर्ण नहीं था इसलिए मैंने उसको थोड़ा सा किनारे रखते हुए इस पाठ को मैंने पूरा किया है कि जब चचा ने पहले तो बोल दिया कि तीन पैसे के दो देने के लिए बोलो, और जब वो व्यक्ति मान गया, यानी कहाँ छः आना दर्जन, छः आने दर्जन से तीन पैसे में दो केले की बात हो गई, वहाँ भी वो मान गया, लेकिन चचा ने फिर से पैतरा बदल दिया और कहा कि नहीं, तीन आने के पूरा दर्जन, यानी तीन आने के पूरा बारह। जब उन्होंने कहा तो फल वाला बाद में तैयार हो जाता है, तो तैयार होने के बाद जब देता है तो उस समय उन्होंने कहा कि बेईमानी तेरा ही आसरा, यानी हे बेईमानी, यानी लोग तुझे स्वीकारते हैं, यानी इस दुनिया में इतने लोग क्यों बेईमान हैं, तो तेरा ही आसरा, तू लोगों के लिए बहुत अच्छा है, तो हमारे लिए तो तू परेशानी का सबब है, यानी कारण है, तो तू तेरा ही आसरा है इस दुनिया में सबको, है ना, लेकिन हमारी आसरा ये है कि हम अपने पेट को पाल पाएँ, इस प्रकार हमारे पास समय होनी चाहिए, तो इसलिए उन्होंने इस शब्द का इस्तेमाल किया। प्रश्न तीसरा है आपके सामने में, चचा छक्कन ने एक दर्जन केले खाने के लिए कौन-कौन से बहाने बनाए? ठीक है, इन्हें खाने क्या क्या कहा? हाँ, कौन बताएगा? सभी लोग मिलकर बताएंगे एक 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 एक। चलिए बताते जाइए। हाँ ठीक है, बहुत बढ़िया। क्या कहा आपने? हाँ, उन्होंने कहा कि दद्दू जो है पिक्चर देखने गया है, मैंने मटनी सो, तो वहाँ वो कुछ कुछ खा लेगा, पैसे लेके गया है। ठीक, हाँ, और क्या बोल रहे हैं? लल्लू क्या कर रहा होगा? क्या बता रही थी कोमलिका? हाँ, लल्लू चूंकि मैच खेलने गया हुआ है तो वहाँ उनको खूब खाने के लिए मिलेगा, इसलिए उसके हिस्से का भी मैं खा लेता हूँ। अब कौन बच गया यहाँ पर? तीन लोगों का तो हो गया। हाँ, चची गई है ना अपने बच्ची को लेकर के, तो चची के लिए क्या कहा कि जहाँ गई हैं वहाँ क्या खाली थोड़ी बैठेंगे। इस तरह उन्होंने अलग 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 फिर कहा कि ख़राब हो जाएगा, उनका पेट भरा होगा। फिर उन्होंने कहा कि और कुछ है, धरे धरे कितना देर देखता रहूँ या मैं क्यों इंतज़ार कर रहा हूँ। इस प्रकार से कई सारे बहाने उन्होंने बनाए हैं। आप जो पसंद हो निकाल लीजिए, उसको लिख लीजिए। चाचा छक्कन ने डिब्बा बंद सामान के बारे में क्या कहा, ये महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके, जिसको मैंने हाईलाइट किया था आपके सामने। उन्होंने ये कहा कि यदि कोई सामग्री, भले वो सामान्य क्यों न हो, अगर उसी सामान को डिब्बे में बंद करके यदि भेजा जाए, लेबल लगा करके, तो उसकी कीमत बढ़ जाती है। बिल्कुल सही है बच्चों, है ना। आपको पता है कि हमारे छत्तीसगढ़ में जो हमारे बंधु लोग थे, वो लोग चावल का जो चूरा होता है जिसको कनकी बोलते हैं, कनकी से आटा बनता, आटा से बना करके चीला खाते थे तो दो मिनट में बनता था, ठीक है। लेकिन आज जो है लोग चीला पसंद नहीं करते, डोसा पसंद करते हैं। चीला जो शायद पाँच रुपये में भी उसकी लागत ना हो, लेकिन डोसा जहाँ हम पचास रुपये से ज़्यादा देते हैं, हम डोसा पसंद करते हैं। ये अंतर है कि जब सामान बदल जाता है और उस ढंग से जब प्रस्तुत किया जाता है तो लोगों की हुजूम यानी भीड़ जो है उस तरफ चली जाती, खिंच जाती है। यही चीज़ यहाँ पे कही कि जैसे वो राख के बारे में कहा, इमली के बारे में उन्होंने कहा कि राख आज कोई लेता है क्या? कोई नहीं लेता है, गाँव के लोग फेंकते हैं, खाद के काम आता है, ठीक है। जिनको पता है वही उसका उपयोग करते हैं, जिनको पता नहीं है नहीं करते हैं, कहना चाहिए। अब तो लोग निरमा में धोते हैं या फिर वो साबुन की बट्टी आती है उसके धोते हैं, या फिर दुनिया भर के चीज़ें आ रही हैं जिसको दिखाते रहते हैं कि इससे साफ होगा उससे साफ होगा, तो लोग उन्हीं सारी चीज़ों को लेते हैं ना। तो ये लोगों की प्रवृत्ति है, कहना चाहिए कि किसी माल को ज़रा दिखाते हुए प्रस्तुत किया जाए, बेचा जाए तो उसे लेते हैं। ठीक उसी तरह से अगर यही इमली डिब्बे में बंद करके कहीं बाहर से आता तो इसकी कीमत बढ़ जाती। बिल्कुल सही। देसी चीज़ों और विदेशी चीज़ों के विषय में चचा के क्या ख्याल हैं, जो अभी मैंने कहा है लगभग यही सारे उत्तर जो हैं इसके अंदर आपके पास आ जाएंगे, मौजूद है तो आप उसे लिख लीजिएगा, ठीक। अब एक चीज़ आपसे आ, मैं शेयर कर रही हूँ कि निम्नलिखित वाक्यों में रेखांकित शब्दों के स्थान पर विदेशी शब्दों का प्रयोग करके वाक्य बनाएं। आपकी पुस्तक में भी दिया हुआ है कि औपचारिकता दिखाने की ज़रूरत नहीं, इसे अपना घर समझिए। इसमें अंडरलाइन है औपचारिकता, इसके इस शब्द को हटा देना है और हटा करके आपको जो उर्दू अभी अपन पढ़े ना लगातार, उसके कोई शब्द को यहाँ पर डालना है, या आप कुछ भी और भी डाल सकते हैं। चूँकि हम उर्दू के पाठ को पढ़ रहे हैं इसलिए उर्दू के शब्द को हमने लिया, उस शब्द को हटा दें और उसके जगह हम डाल देंगे। देखिए हमने फुल स्टॉप के बाद एक शब्द लिखा हुआ है तकल्लुफ़, जो हमने कोष्टक में दिया हुआ है, ठीक है। तो तकल्लुफ़ दिखाने की ज़रूरत नहीं, इसे अपना ही घर समझिए, मतलब बहुत ज़्यादा शिष्टाचार मत दिखाइए। अब यहाँ पर तकल्लुफ़ और शिष्टाचार का क्या अर्थ हो रहा है, जैसे आप किसी के घर में जाते हैं और जाने के बाद कुछ मेवा मिष्ठान खाने के लिए आपको देते हैं, पूरा टेबल भरा रहता है, तो यूँ नहीं है बच्चों कि हम फटाफट हाथ बढ़ाएँ और साए साए खाना शुरू करें। वहाँ हमको थोड़ा मैनर दिखाना पड़ता है ना कि एक आध चीज़ को उठाते हैं, ठीक है। वो बार बार कहते हैं लीजिए ना लीजिए ना, लेकिन हम उठाते नहीं हैं क्योंकि हमारी अपनी एक मर्यादा होती है। तो यही कहलाता है शिष्टाचार कि किसी के घर में आप गए हों और अगर सामने कोई चीज़ परोस दिया है तो एकदम उठाओ और फटाफट शुरू हो जाओ, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई यहाँ पर। तो तकल्लुफ़ दिखाने की ज़रूरत नहीं है, आप इसको अपना घर समझ के खाइए। ख है एक मामूली बात पर दोनों भाइयों में बहुत देर तक खींचातानी होती रही। खींचातानी होती रही, ये हिंदी के शब्द हैं खींचातानी होना। इसको उर्दू में अगर शब्द को बदल दे तो क्या हो जाएगा, हील हवाला। ये उर्दू में होता है, हील हवाला करना बोलते हैं। तो शब्द बदल जाएगा, एक मामूली बात पर दोनों भाइयों में बहुत देर तक हील हवाला चलती होती रही, ठीक है। अगला है हमारा छोटा भाई इतना बातूनी है कि जरा देर चुप नहीं बैठ सकता।
चुप नहीं बैठ सकता के लिए आप हिंदी के शब्द ले लिए हैं या उर्दू के भी ले सकते हैं, जो भी है। हमने देख दिया खामोश, ठीक है, खामोश ऐसा कहते हैं ना। तो हमारा छोटा भाई इतना बातूनी है कि वो जरा देर भी खामोश नहीं बैठ सकता, ठीक है। आज तो आप मुझे संयोग से यहाँ मिल गए, हम कहते हैं कि अरे आप आज हमको आप मिल गए ऐसी, है ना, तो संयोग से मिल गए, इसे हम क्या कहते हैं? इत्तफाक। इत्तफाक यानी संयोग, यानी आप मुझे इत्तफाक मिल गए ऐसा कहते हैं। मैंने तो आपकी अनुपस्थिति में आराम से बैठकर खाना खाया, यानी अनुपस्थिति शब्द के लिए उर्दू में क्या आ रहा है? गैर हाजिरी, ठीक है, यानी आपकी गैर हाजिरी में मैंने तो बैठ करके आराम से खाना खाया। वाक्य आप देखिए जिस ढंग से वैसा आपको बोलना है। अपने शरीर की स्वयं सुरक्षा करनी चाहिए। सुरक्षा, सुरक्षा के लिए क्या शब्द हमने देखा था, कौन बता रहा है, बताएंगे? हाँ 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 हाँ, हिफाजत, वेरी गुड शांतनु, बहुत शानदार, ठीक है। तो यहाँ पर हिफाजत शब्द यहाँ आएगा, ठीक। निम्नलिखित शब्दों और मुहावरों को देखिए और अपने वाक्यों में प्रयोग करिए। ये आपके लिए काम है कि आप करते रहें, मैं नहीं बताने वाली हूँ क्योंकि मेरे, मेरा समय जो है वो पूरा होने जा रहा है और आपकी दूसरी वाली क्लास भी होगी ना, तो समय का ध्यान तो रखना पड़ेगा। तो ठिकाने लगाना, हवाला देना, नियत में खोट आना, नस नस से वाकिफ़ होना, काया पलट होना, मिट्टी पलीद होना, अकारत चली जाना, जबान से फिर जाना, यानी इतने सारे इस पाठ में मुहावरे जो हैं बीच बीच में बीच बीच में कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं आया हुआ है। इन शब्दों को या इन मुहावरों को आप फिर से देखिए, पढ़िए। मान ली जाए एक दो मुहावरे ऐसे हैं जो पाठ से संबंधित नहीं हैं तो भी उसका अर्थ निकालिए। तो पहले तो आप अर्थ निकाल लीजिए और अर्थ निकालने के बाद उसको वाक्य में प्रयोग करने का प्रयास कीजिए बच्चों, ठीक है। तो आप घर में उस काम को करेंगे ना, मैं ये मान के चलिए ये आपका गृह कार्य है कुल मिलाकर के कि आप घर में करेंगे और करने के बाद आप अपने शिक्षक को दिखाएंगे, ठीक है बच्चों। तो हम यहीं पर अपनी बातों को समेटते हैं और आपसे विदा लेते हैं और फिर हम मिलेंगे आपके साथ में अगले क्लास में, अगले पाठ के साथ में। तब तक के लिए आप स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें, इसी शुभकामना के साथ आप सभी को धन्यवाद।